आज के lecture videos में आप सभी का स्वागत है। आज के इस lecture videos में हम उपभोक्ता संतुलन के बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम उपभोक्ता संतुलन का अर्थ समझते हैं कि उपभोक्ता संतुलन क्या होता है। उपभोक्ता अपनी निश्चित आय और वस्तुओं की दी हुई कीमतों पर जिस बिंदु पर अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करता है वह उपभोक्ता संतुलन का बिंदु होता है। संतुलन बिंदु पर उपभोक्ता को अधिकतम संतुष्टि की प्राप्ति होती है, इसलिए एक उपभोक्ता उस बिंदु में किसी भी तरह का परिवर्तन करना नहीं चाहता है। यदि उपभोक्ता संतुलन बिंदु में किसी भी तरह का परिवर्तन करता है तो उसे अधिकतम संतुष्टि की प्राप्ति नहीं होती है। इसलिए एक विवेकशील उपभोक्ता अपने संतुलन बिंदु में किसी तरह का परिवर्तन करना नहीं चाहता है। अब हम यह समझेंगे कि उपभोक्ता संतुलन को किस तरह से ज्ञात किया जाता है। छात्रों, उपभोक्ता का संतुलन ज्ञात करने के लिए हमें दो बातों की जानकारी होना आवश्यक है। नंबर वन, तटस्थता मानचित्र, इंडिफरेंस मैप। नंबर टू, कीमत या बजट रेखा, प्राइस आर बजट लाइन। इन दो बातों की जानकारी होना आवश्यक है, तभी हम एक उपभोक्ता संतुलन की स्थिति को ज्ञात कर सकते हैं। अब हम तटस्थता मानचित्र और कीमत बजट रेखा, इन दोनों को सेपरेटली समझते हैं। सबसे पहले हम तटस्थता मानचित्र इंडिफरेंस मैप को समझते हैं। जब दो या दो से अधिक तटस्थता वक्रों को एक ही रेखा चित्र में प्रदर्शित किया जाता है तो उसे तटस्थता मानचित्र कहते हैं। जैसा कि आप इस रेखा चित्र में देख रहे हैं, ओ एक्स एक्सिस पर एक्स वस्तु और ओ वाई एक्सिस पर वाई वस्तु को दर्शाया गया है। इस रेखा चित्र में I C one, I C two, I C three और आई सी फोर यह तटस्थता वक्र हैं। आई सी वन तटस्थता वक्र की अपेक्षा आई सी टू तटस्थता वक्र उपभोक्ता के उच्च संतुष्टि स्तर को बतलाता है। इसी तरह आई सी टू की अपेक्षा आई सी थ्री और अधिक उच्च संतुष्टि स्तर को बतलाता है।
आईसी थ्री की अपेक्षा आईसी फोर और अधिक संतुष्टि स्तर को बतलाता है। अर्थात नीचे वाले तटस्थता वक्र की तुलना में ऊपर वाला जो इंडिफरेंस कर्व होता है, जो तटस्थता वक्र होता है, वह अधिक संतुष्टि स्तर को बतलाता है। यही इंडिफरेंस मैप है। अब आगे हम कीमत या बजट रेखा प्राइस लाइन को समझते हैं। कीमत रेखा दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को बतलाती है जिन्हें उपभोक्ता अपनी सीमित आय और वस्तुओं की दी हुई कीमतों पर क्रय कर सकता है। वह कीमत रेखा या बजट रेखा होगी। इसे समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कि एक उपभोक्ता के पास कुल आय आठ रुपये है, जबकि एक्स वस्तु की कीमत दो रुपये प्रति इकाई है और वाई वस्तु की कीमत एक रुपये प्रति इकाई है। अब ऐसी स्थिति में उपभोक्ता यदि एक्स वस्तु की इकाइयाँ खरीदना चाहता है तो आठ रुपये से वह कुल चार इकाइयाँ एक्स वस्तु की खरीद सकता है, और यदि वह वाई वस्तु की इकाइयाँ खरीदना चाहता है तो अपनी सीमित आय आठ रुपये से वह एक सॉरी वाई वस्तु की आठ इकाइयों को क्रय कर सकता है। अब आप इस रेखा चित्र को देखिए। इस रेखा चित्र में हमने ओ एक्स एक्सिस पर एक्स वस्तु की मात्रा और ओ वाई एक्सिस पर वाई वस्तु की मात्रा को दर्शाया है। यहाँ पर विद्यार्थियों पी एल रेखा प्रारंभिक कीमत रेखा है। इस कीमत रेखा पर उपभोक्ता अपनी सीमित आय से एक्स वस्तु की चाहे तो वह चार इकाई खरीद सकता है या वाई वस्तु की आठ इकाई को क्रय कर सकता है। और पी एल कीमत रेखा के किसी भी बिंदु को वह अपनी सीमित आय से क्रय कर सकता है। किसी भी बिंदु का जो एक्स और वाई संयोग बिंदु है उसको वह अपनी सीमित आय आठ रुपयों से क्रय कर सकता है। मान लीजिए कि एक उपभोक्ता पी एल कीमत रेखा के ए बिंदु का एक्स और वाई वस्तु के संयोग को क्रय करना चाहता है तो वह बिंदु ए पर एक्स वस्तु की दो इकाई और वाई वस्तु की चार इकाई क्रय कर सकता है। अब हम ये मान लेते हैं कि उपभोक्ता की आय में वृद्धि हो जाती है। तो उपभोक्ता की आय में यदि वृद्धि होगी तो कीमत रेखा ऊपर की ओर खिसक कर पी वन एल वन बन जाएगी, जैसा कि आप रेखा चित्र में देख रहे हैं। आय बढ़ने पर कीमत रेखा ऊपर की ओर बढ़ेगी और उपभोक्ता की आय घटने पर कीमत रेखा प्रारंभिक रेखा, प्रारंभिक कीमत रेखा के नीचे की ओर बनेगी। तो यहाँ पर इस रेखा चित्र में हमने समझा कि कीमत रेखा या बजट लाइन क्या होती है। अब हम यह समझते हैं कि एक वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने पर कीमत रेखा किस तरह से विवर्तित होगी या कीमत रेखा में किस तरह से परिवर्तन होगा। इस रेखा चित्र में देखिए विद्यार्थियों, यहाँ पर हमने ये मान लिया है कि x वस्तु की कीमत में कमी हुई है, अर्थात x वस्तु पहले की तुलना में सस्ती हो गई है। इस रेखा चित्र में ओ एक्स एक्सिस पे x वस्तु और ओ वाई एक्सिस पे y वस्तु को दर्शाया गया है। चूंकि उपभोक्ता की आय जो है पूर्ववत है, अर्थात उसकी कुल आय आठ रुपये ही है। यहाँ पर केवल x वस्तु की कीमत में कमी हुई है, केवल x वस्तु सस्ती हुई है। तो प्रारंभिक कीमत रेखा पी एल है। चूंकि अब उपभोक्ता की आय स्थिर है और x वस्तु की कीमत कम हुई है, x वस्तु पहले की तुलना में सस्ती हुई है, तो नई कीमत रेखा पी एल बन जाएगी, जैसा कि आप रेखा चित्र में देख रहे हैं। नई कीमत रेखा पी एल वन होने पर मान लीजिए कि उपभोक्ता बिंदु बी संयोग पर वस्तुओं का संयोग क्रय करना चाहता है, तब वह संयोग बिंदु बी पर एक्स वस्तु की चार इकाई और वाई वस्तु की भी चार इकाई क्रय करता है। यहाँ पर एक्स वस्तु सस्ती होने के कारण उपभोक्ता एक्स वस्तु की दो अतिरिक्त इकाई क्रय कर पा रहा है, अर्थात पहले दो इकाई क्रय कर रहा था एक्स वस्तु की, अब यहाँ पर एक्स वस्तु की कुल चार इकाई क्रय कर रहा है। इसमें हमने यह जाना कि अगर एक्स वस्तु की कीमत में कमी होती है तो जो प्रारंभिक कीमत रेखा PL है वह दाहिने तरफ ऊपर की ओर खिसक कर PL1 हो जाती है। विद्यार्थियों, अब हम उपभोक्ता संतुलन की शर्तों के बारे में समझते हैं। एक उपभोक्ता जिस बिंदु पर संतुलन की स्थिति में होता है उस बिंदु पर ये निम्न तीन शर्तें पूरी होना आवश्यक होता है, तभी एक उपभोक्ता का संतुलन ज्ञात कर सकते हैं। नंबर वन शर्त, कीमत रेखा तटस्थता वक्र को स्पर्श करती हो। नंबर दूसरा, स्पर्श बिंदु पर तटस्थता वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होना चाहिए। नंबर थर्ड, स्पर्श बिंदु पर तटस्थता वक्र और कीमत रेखा का ढाल एक दूसरे के बराबर होना चाहिए, अर्थात M R S X Y equal to P X divided by P Y, अर्थात एक्स वस्तु की वाई वस्तु के लिए घटती हुई सीमांत प्रतिस्थापन दर बराबर होना चाहिए किसके, एक्स वस्तु की कीमत और वाई वस्तु की कीमत के अनुपात के बराबर होना चाहिए। यह तीनों शर्त जिस बिंदु पर पूरी होंगी वहीं पर उपभोक्ता का संतुलन स्थापित होगा। विद्यार्थियों, इस रेखा चित्र को समझ देखिए। यहाँ पर हम उपभोक्ता संतुलन को समझ रहे हैं। इस रेखा चित्र में ओ एक्स एक्सिस पर हमने एक्स वस्तु की मात्रा और ओ वाई एक्सिस पर हमने वाई वस्तु की मात्रा को दर्शाया है। चित्र में पी एल कीमत रेखा है और I C one, I C two और आई सी थ्री यह तीन इंडिफरेंस कर्व हैं। विद्यार्थियों, पी एल कीमत रेखा आई सी टू इंडिफरेंस कर्व को बिंदु ई पर स्पर्श कर रही है, इसलिए बिंदु ई पर ये पहली वाली शर्त पूरी होती है, अर्थात बिंदु ई जो होगा उपभोक्ता संतुलन का बिंदु होगा। इस बिंदु पर ई बिंदु पर यह नंबर दूसरे वाली शर्त भी पूरी हो रही है, अर्थात स्पर्श बिंदु जो कि ई बिंदु है, इस बिंदु पर तटस्थता वक्र IC2 मूल बिंदु O की ओर उन्नतोदर है, अर्थात यहाँ पर X वस्तु की Y वस्तु के लिए सीमांत प्रतिस्थापन दर जो है वह घटती हुई है। ई बिंदु पर हम देखें तो यह उपभोक्ता संतुलन की तीसरी शर्त भी पूरी होती है, जो यह कहती है कि स्पर्श बिंदु पर तटस्थता वक्र और कीमत रेखा का ढाल एक दूसरे के बराबर होना चाहिए। यह तीसरी शर्त भी बिंदु ई पर पूर्ण होती है, इसलिए बिंदु ई उपभोक्ता संतुलन का बिंदु है जहां पर वह X वस्तु की दो इकाई और Y वस्तु की तीन इकाई क्रय करके संतुलन की स्थिति में है। यहाँ विद्यार्थियों IC1 indifference curve भी उपभोक्ता संतुलन के लिए उपयुक्त नहीं है, क्योंकि IC1 जो है IC2 की अपेक्षा निम्न संतुष्टि स्तर को बतलाता है, जबकि वह IC1 पे दर्शाए गए X और Y वस्तुओं के विभिन्न संयोगों को क्रय कर सकता है, लेकिन वह अपनी उतनी ही आय से उच्च संतुष्टि स्तर वाले IC2 curve पर पहुंच सकता है, इसलिए वह IC1 indifference curve में दर्शाए गए X और Y वस्तु के संयोग बिंदुओं को क्रय करना नहीं चाहेगा और वह IC2 जो कि IC1 की अपेक्षा उच्च संतुष्टि स्तर को बतलाता है उस पर वह रहना पसंद करेगा। यहाँ पर IC3 curve भी है। IC3 curve में जो संयोग बिंदु दर्शाए गए हैं X और Y वस्तु के, उन बिंदुओं को या उन संयोगों को उपभोक्ता अपनी सीमित आय से नहीं खरीद सकता है, अर्थात उपभोक्ता के पास में जितनी सीमित आय है उस आय से वह IC3 इंडिफरेंस कर्व पर नहीं पहुंच सकता है, इसलिए IC1 और IC3 ये दोनों इंडिफरेंस कर्व उपभोक्ता संतुलन के लिए उपयुक्त नहीं है। अर्थात अंततः बिंदु ई जो है एक उपभोक्ता के लिए, उपभोक्ता संतुलन के लिए उपयुक्त है, जहां पर वह एक्स वस्तु की दो और वाई वस्तु की तीन इकाई को खरीद कर संतुलन की स्थिति में है। विद्यार्थियों, इस lecture videos के माध्यम से आपने समझा कि उपभोक्ता संतुलन क्या है और तटस्थता वक्र के माध्यम से किस तरह से हम उपभोक्ता संतुलन को ज्ञात कर सकते हैं। मेरे नए-नए lecture videos देखने के लिए आप मेरे वीडियो को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरे नए lecture videos आपको तत्काल मिल सके और आपकी अध्ययन कार्य में सहायक हो सके। Thank you.